हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पूनम और मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए नई रेसिपी लेकर आई हूं। बहुत ही कम चीज़ों से हम इसे बनाएंगे। छोटा सा आइडिया है, आप इसे दो मिनट में बना सकते हैं। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे एक ब्रेड स्लाइस लिया है और यहाँ पे हम डेयरी मिल्क चॉकलेट लेंगे। तो इस चॉकलेट को हम तोड़कर सेंटर में रख देंगे और चॉकलेट के ऊपर और एक ब्रेड रख देंगे। तो अब हम गैस की तरफ चलते हैं। मैंने यहाँ पे नॉनस्टिक पैन लिया है और अब हम इस पे यहाँ पे थोड़ा सा बटर डालेंगे। बटर को मेल्ट होने देंगे। जब ये मेल्ट हो जाएगा तो हम इसके ऊपर ब्रेड को रख देंगे और इसे हम प्रेस करते हुए दोनों तरफ सेक लेंगे। सेकने से क्या होगा, अंदर जो चॉकलेट हमने रखा हुआ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। तो दूसरे तरफ भी हम इसे सेकेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बटर और डाला है और इसे दोनों तरफ हम अच्छे से सेक लेंगे। ये ब्रेड जो है थोड़ा सा Crispy होने तक हम इसे सेकेंगे। तो गैस को हम लो फ्लेम में रखेंगे और धीमी आंच पे हम इसे सेकेंगे। धीरे धीरे हम दोनों तरफ इसे सेक लेंगे। प्रेस करते हुए सेकेंगे ताकि जो अंदर हमने चॉकलेट रखा हुआ है वो मेल्ट हो जाए अच्छे से। तो ये देखिए, ये ब्रेड जो है रेडी हो गया है। अब हम इसे प्लेट में ले लेते हैं। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कि कैसे बने हैं ये। ये बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में और ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। सिर्फ आपको दो मिनट में बन जाएगा और बच्चे तो इसे काफ़ी ज़्यादा पसंद करेंगे क्योंकि हमने इसे चॉकलेट से बनाया है। तो आप ज़रूर इसे ट्राई करना। ये देखिए, अंदर जो चॉकलेट हमने रखा था वो अच्छे से मेल्ट हो गया है। खाने में बहुत ही Crispy लगेंगे। अगर आपके घर में कुछ भी अवेलेबल नहीं है तो आप ये ब्रेड से ये बना सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching.